Students, I am Mudita and you are joining MuDita IAS WaRriors. So class 10 आज हम worksheet science की 7 करेंगे और ये worksheet आपकी 19 जुलाई की है। Metal and Non-Metal. So metal and Non-Metal के बारे में आप क्लास 9 में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि हम physical properties and chemical property के अकॉर्डिंग metal Non-Metal को डिवाइड करते हैं, कैटेगराइज करते हैं। यहाँ पे आपको कुछ कॉमन metal Non-Metal दिए हैं जो आपको पता होना चाहिए। जब भी आप रिएक्शन करोगे, हम आपसे बोलेंगे मरकरी क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए मरकरी metal है। ओके, कॉपर क्या होता है, एल्यूमिनियम क्या होता है, ऑक्सीजन क्या होता है, metal है या Non-Metal. क्योंकि इसी के बेस पे आप जब चैप्टर 2 पढ़ोगे एसिड बेस एंड सॉल्ट्स, वहाँ पे आपको प्रॉपर्टीज याद करने के लिए आपको पता होना चाहिए metal and Non-Metal. Name and symbol of some metal and Non-Metal. तो यहाँ पे देखिए नेम एंड symbol दे रखा है, name of the element, symbol and वो metal है या Non-Metal. तो आयरन हमारा क्या होता है, metal. Calcium metal, gold, aluminium, copper, lithium, potassium, mercury, lead and silver is metal. देखिए सिल्वर जो होता है उसका symbol हम Ag लिखते हैं क्योंकि इसका जो साइंटिफिक नेम है वो Ag से स्टार्ट होता है, ठीक है। आयरन का Fe से होता है। जैसे बहुत सारे एलिमेंट आप देखेंगे कैल्शियम तो C से है और C से ही इसका symbol है। बहुत, बहुत सारे आपको ऐसे मिलेंगे जिनका symbol थोड़ा सा अलग होता है, वो इसलिए होता है क्योंकि उनका साइंटिफिक नेम कुछ और होता है। मरकरी Hg, इसका नाम भी कुछ और है। पोटेशियम का नाम K से स्टार्ट होता है। ऑलराइट, अब देखिए Non-Metal हमारे कॉमन Non-Metal हैं carbon, phosphorus, hydrogen, helium, nitrogen, इसके अलावा आपका sulphur, oxygen, iodine, bromine and neon. Okay, so फटाफट से इसके worksheet के क्वेश्चन देख लेते हैं। 3 क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको यहाँ पे कुछ एलिमेंट्स दे रखे हैं, आपको बताना है कि इनका symbol क्या होगा। ओके, यहाँ पे आपको symbol बताना है फर्स्ट क्वेश्चन में। सेकंड क्वेश्चन में symbol दिया है, इनका नेम बताना है। एंड थर्ड क्वेश्चन में आपको क्लासीफाई करना है where as metal and Non-Metal. So फटाफट से सॉल्यूशन देख लेते हैं, बहुत ही ईजी है। क्वेश्चन था हमारा symbol बताना है, तो symbol हमारा देखिए ब्रोमीन का क्या होता है Br, calcium के लिए Ca, nitrogen के लिए N होता है, लेड के लिए Pb और सिल्वर के लिए Ag। और इससे पहली जो worksheet 6 थी वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। उस वीडियो में मैंने आपको एक ट्रिक बताया था कि आप एटॉमिक मास कैसे फाइंड कर सकते हैं, कैसे याद रख सकते हैं। सो अगर आपने वो नहीं देखा है तो ज़रूर देख लें, उस वीडियो में आपको ट्रिक मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है identify the following element on their faces of symbol. Symbol के अकॉर्डिंग तो आयरन के लिए Fe क्या होता है, आयरन, Hg होता है मरकरी, Au होता है गोल्ड, O होता है ऑक्सीजन, Cu होता है कॉपर। तो आपको ऐसे याद होने चाहिए, आइडेंटिफाई जिससे आप कर सकें। थर्ड क्वेश्चन में आपको बोला था metal and Non-Metal बताने को। सो देखिए कोल हमारा क्या होता है, Non-Metal होता है। क्यों? Coal is a form of carbon, carbon is a Non-Metal, और जो कोल है वो कार्बन का ही एक फॉर्म है, इसलिए ये Non-Metal होता है। आयोडीन आपका Non-Metal है, मरकरी आपका metal है, लिथियम metal है, ब्रोमीन हमारा Non-Metal है। तो ये आपके तीनों के तीनों क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। और मैंने आपको वीकेंड में मैप वर्क कराया है, आप फटाफट से आ, कमेंट में कैल्शियम, कैल्शियम के लिए, कैल्शियम के लिए symbol लिख दें कमेंट में। कैल्शियम का symbol क्या होता है कमेंट में ज़रूर लिखें।